Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, कर्नाटका स्टेट के registration की डेट 22 दिसंबर तक एक्सटेंड हो चुकी है। हिमाचल प्रदेश के registration की लास्ट डेट भी 19 दिसंबर तक एक्सटेंड हो चुकी है। आईपीयू ने भी registration और counseling fees डिपॉजिट की डेट 20 दिसंबर तक बढ़ा दी है। त्रिपुरा और जे ने पहले ही इन्फॉर्म कर दिया है कि उनका first round ऑल इंडिया के first round के बाद कंडक्ट होगा। गुजरात, पंजाब, केरला के registration कंप्लीट हो चुके हैं। अरुणाचल प्रदेश के फर्स्ट एंड second राउंड के रिजल्ट दोनों डिक्लेयर हो चुके हैं। इसके बाद mostly state MP, Maharashtra, Rajasthan, Uttar Pradesh, Bihar, Haryana, West Bengal, Uttarakhand, J Tripura, Chandigarh, Tamil Nadu, Telangana, Andhra के registration अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं। ये तो अभी तक की स्टेट counseling की अपडेट है। अभी सबसे बड़ा सवाल यह है कि MCC और स्टेट की counseling कब स्टार्ट होगी। तो सबसे पहले MCC की counseling की बात करें तो ये 6 जनवरी की हियरिंग के बाद ही स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। रेजिडेंट डॉक्टर्स ने आज फिर से स्ट्राइक शुरू कर दी है, मगर अभी ऐसा नहीं लग रहा है कि इससे कुछ होने वाला है। अगर होता तो पहले ही हो जाता। समय के अनुसार परिस्थितियां बदलती रहती हैं। शुरू में ऐसा लग रहा था कि स्टेट के first round से पहले, यानी कि स्टेट के first round पहले हो जाएंगे, लेकिन अभी ऐसा नहीं होगा। MCC की counseling के बाद ही स्टेट के अलॉटमेंट स्टार्ट होंगे। registration पहले हो जाएंगे, मगर राउंड्स का अलॉटमेंट MCC के अलॉटमेंट के बाद ही होगा। तो अभी वेट करते हैं नेक्स्ट अपडेट का। अभी तो हमें वेट करना होगा सिक्स जनवरी की हियरिंग के रिजल्ट का, और फिर वेट करते हैं अपडेट का, कब तक counseling स्टार्ट होती है MCC का। ये हम मानते हैं कि जैसे ही सिक्स जनवरी को इसका कोई ना कोई डिसीजन आ जाएगा, उसके बाद counseling जल्दी स्टार्ट होने की संभावना है। तो देखते हैं, जैसे ही किसी स्टेट के registration स्टार्ट होंगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। जैसे ही कोई ऑल इंडिया के counseling की अपडेट होगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।